आप सुन रहे हैं एहसास, नमशकार, मैं हूँ नंदीता बसू आज मैं आपको मेरी लिखी नजम रात सुनाने जा रहे हूँ सुस्ती ने ओड़ली चादर आखें अलसाई है, किसने तुम्हारे सपनों में दस्तक लगाई है सुस्ती ने ओड़ली चादर आखें अलसाई है, किसने तुम्हारे सपनों में दस्तक लगाई है जाओ नीद को कहना सोने का वक्त नहीं है, थोड़ा और जाग लू, रात को दिन का भ्रहम है राते अच्छी लगती है, नीद भी जल्दी आती है, जब सुबह उठने की कोई खास वज़र याद आती है हाँ भटकती हूँ मैं जुगनूओं की तरह, हाँ भटकती हूँ मैं जुगनूओं की तरह, चांद से भी कहा था, छोड़ के मत जाना पहले की तरह सुस्ती ने ओड़ ली शादर, आखे अंसाई है, किसने तुम्हारे सपनों में दस्तक लगाई है तारों के बीच जगह वो दिख रही थी खाली सी, आवाज आई, तेरा वक्त नहीं है, क्या जल्दी है इतनी आने की हाँ, चान को मेरे शहर में आने की जल्दी थी, क्योंकि तुम्हारे शहर से आते हुए उसे यादें जुलानी थी पर वही तुम्हारी पुरानी आदतें थोड़ा देर कर देते हो, पूनम के चान के लिए महीने इंतजार करवाते हो सुस्ती ने ओड़ली चादर आखें अनसाई है, किसने तुम्हारे सपनों में दस तक लगाई है फिर कहोगे तुम्हारी आखों के नीचे काले बादल क्यों है, क्या तुम्हारी रातें महीनों से जाकते हुए कट रही है? क्या तुम्हारी रातें महीनों से जाकते हुए कट रही है? सोचा राच से अब दोस्ती कर लू रिष्टा जोड लू क्या पता कितनी रातें और जाकते हुए कटेंगी? अलसाई आखों की कहानी बिना मतलब दुनिया पूछेगी छोड दोना इतने सवाल जवाब, नीच को भी समझा लेंगे? आएगी जब दबाएगी, देखते हैं कितना मुच राएगी? अमावस की रात को पूनम का चान कहां से लाएगी? सुस्ती ने ओड ली चादर आखें अलसाई हैं किसने तुम्हारे सपनों में दस्तक लगाई हैं? उमीद करती हूँ आपको ये नजब दसंदाई होगी, तो मिलते हैं बहुत जल, कुछ नया और खास लेकर, तब तक के लिए अलविदा. झाल झाल